हे एवरीबॉडी, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. दोस्तों आज का जो वीडियो है ये मिनी मॉक टेस्ट है। इसमें economics, history, polity, current affairs सारे का मिक्सचर लाया गया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। वीडियो बिना स्किप किए आखिरी तक जरूर देखें क्योंकि आपके सारे अपकमिंग एग्जाम्स में काम आने वाला है। वीडियो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर अच्छा लगे तो शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, शेयर दबा के करें। चलिए दोस्तों आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन कानून कब से लागू हुआ? एंड हमारा करेक्ट आंसर है 10 जनवरी 2020, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। तो 10 जनवरी 2020 से नागरिकता संशोधन कानून लागू हुआ और ये केंद्र सरकार ने इसको सीएए के जरिए अधिसूचना जारी कर, जारी करके इसको लागू कर दिया, जिसके बाद से ही कानून पूरे देश में लागू हो गया। गजट नोटिफिकेशन के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इस कानून को लागू करने की तारीख 10 जनवरी 2020 तय की थी। ठीक है, अब देखिए इस कानून में जो मेन जो हाईलाइट फीचर था वो क्या था। कानून में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में पीड़ित जो अल्पसंख्यक हैं, गैर मुस्लिम अल्पसंख्यक जो भारत की नागरिकता जो लेना चाहते हैं, ठीक है, उनके बारे में इसमें लिखा गया है। इसमें लिखा गया है 31 दिसंबर 2014 या उससे पहले बिना यात्रा दस्तावेज के भारत आने वाले इन तीनों देशों से गैर मुस्लिम अल्पसंख्यक को अवैध प्रवासी नहीं माना जाएगा। अभी फ़िलहाल सरकार ने इस मामले में काफ़ी सारे रूल्स और गाइडलाइंस तय नहीं किए हैं, अभी इसमें बहुत कुछ तय होना बाकी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मिर्ज़ा गालिब कहाँ के मूल निवासी थे? करेक्ट आंसर है हमारा जी, ये आगरा के मूल निवासी थे मिर्ज़ा गालिब। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का चयन किन प्रांतों से किया? तो हमारा करेक्ट आंसर है option number C, Gorkha, Sikh एवं पंजाब उत्तरी प्रांत से। आप देखिए 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ उसके बाद सरकार ने सिपाहियों का चयन गोरखा, सिख एवं पंजाब के उत्तरी प्रांत से किया। अठारह सौ सत्तावन का रिवॉल्ट जो हुआ था उसको भड़काने में उत्तर प्रदेश और बिहार के सैनिकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, इसलिए ब्रिटिश सरकार इन्हें संदेह की दृष्टि से, शक की दृष्टि से इन लोगों को देखा करती थी। ठीक है, विद्रोह के समय बंगाल सेना के 60% सैनिक जो थे वो थे कहाँ से? ये थे अवध से। ठीक है, और उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रांत से ये लोग थे, 60% सेना विद्रोह के समय। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, <coughs> सॉरी, किस संगीतज्ञ ने राजा मानसिंह तोमर और गुजरात के बहादुर शाह के दरबार में सेवा दी थी? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है हमारा बैजू बावरा। ठीक है, तो बैजू बावरा जो है ये भारत के ध्रुपद गायकों में से ही इनको एक माना जाता है। इनको बैद्यनाथ प्रसाद और बैजनाथ मिश्रा के भी नाम से जाना जाता है। ये आप लोग कहीं नोट कर ले, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इनको बैजनाथ प्रसाद और बैजनाथ मिश्रा के नाम से जाना जाता है। वे ग्वालियर, ग्वालियर के राजा मानसिंह के दरबार में ये गायक थे। ठीक है, और अकबर के दरबार के महान गायक तानसेन के बराबर के थे, समकालीन थे। इन्होंने गुजरात के बहादुर शाह के दरबार में भी अपनी सेवा दे रखी है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। क्वेश्चन नंबर फाइव, eighteen fifty seven के बरेली विद्रोह का नेता कौन था?
करेक्ट आंसर है हमारा option number A, Khan Bahadur. तो 1857 में जो बरेली में विद्रोह हुआ था उसका नेता था खान बहादुर और खा और बरेली के रुहेलखंड में भूतपूर्व शासक के उत्तराधिकारी खान बहादुर ने अठारह सत्तावन के विद्रोह की अगुवाई भी इसने की थी। ब्रिटिश पेंशन पर गुजर बसर ये पहले करते थे, ठीक है। कौन? खान बहादुर। इनमें इनको जो है कुछ भी दिलचस्पी नहीं थी राजतंत्र वगैरह इन सब में, लेकिन विद्रोह की लहर ऐसी फैली कि इन्होंने खुद प्रशासन संभाल लिया और करीब चालीस हजार सैनिक को संगठित कर अपनी सेना इन्होंने मजबूत की। और इनके समय में लगभग एक साल तक जो है ना, एक साल तक अंग्रेजी जो सरकार है वो बरेली पर कब्जा नहीं कर पाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या कितनी है? करेक्ट आंसर है हमारा सात, ठीक है। तो भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या है सात, ठीक है। भागवत धर्म का प्रारंभ महाभारत के नारायण उपाख्यान प्रसंग से माना जाता है। इसके प्रारंभिक सिद्धांत गीता से मिलते हैं। भारत में भागवत धर्म को दिव्य धर्म के रूप में भी जाना जाता है। अब देखिए इसमें जो है विष्णु को वासुदेव के नाम से जाना जाता है। विष्णु को वासुदेव नाम इस भागवत धर्म में दिया गया है और भागवत धर्म में विष्णु के तीन अवतार इसमें माने जाते हैं। कौन कौन से तीन अवतार माने जाते हैं? पुरुषावतार, गुणावतार और लीला अवतार। फिर से मैं दोहरा रहा हूँ, पुरुषावतार, गुणावतार और लीला अवतार। ध्यान में रखिए आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, विक्रमशिला विहार का संस्थापक कौन था? तो विक्रमशिला विहार का संस्थापक था ऑप्शन नंबर सी, धर्मपाल, ठीक है। विक्रमशिला जो है धर्मपाल का ये धर्मपाल इसके संस्थापक थे और ये पाल वंश के शासक थे। पाल वंश का शासन लगभग 770 से 810 ईस्वी तक इन लोगों का शासन चला पाल वंश का, ठीक है। यह आरंभिक पाल शासकों में सर्वाधिक योग्य शक्तिशाली शासक भी थे। कौन? धर्मपाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, किस धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, जैन धर्म को। तो जैन धर्म को राष्ट्रकूटों का संरक्षण प्राप्त था। इस वंश की स्थापना लगभग 736 ईस्वी में दंती दुर्ग ने की थी, ठीक है। और उसने मान्य खेत या मालखंड, जो बोले आप, मान्य खेत या मालखंड को अपनी राजधानी इसने बनाई थी। इस वंश के प्रमुख शासक में कुछ शासकों का नाम मैं बताता हूँ जो प्रमुख थे, उसमें थे कृष्ण प्रथम, ध्रुव, गोविंद थर्ड, अमेघवर्ष, इंद्र थर्ड और कृष्ण थर्ड कुछ प्रमुख शासकों में से एक थे, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, बाबर ने लोदी को पानीपत की लड़ाई में कब पराजित किया? करेक्ट आंसर है हमारा 1526, ठीक है। तो बाबर ने पानीपत के मैदान में 1526 में इब्राहिम लोदी को हराया। इस युद्ध में इब्राहिम लोदी युद्ध स्थल, युद्ध स्थल में ही ये मारा गया था, ठीक है। और दिल्ली सल्तनत का एकमात्र ये सुल्तान, ऐसा सुल्तान था जो युद्ध स्थल में लड़ते हुए ये मारा गया। ये पहला ऐसा एकमात्र सुल्तान था। आपको बता दें कि पानीपत की पहली लड़ाई जो है साल 1526 21 अप्रैल को लड़ी गई थी। ठीक है, ये आप लोग जान लें, मैं आपको बताता हूँ। और हिंदुस्तान में मुगल साम्राज्य की स्थापना यहीं से हुई थी। इस लड़ाई की जो हाईलाइट फीचर थी वो ये थी कि बाबर ने इस लड़ाई में पहली बार आर्टिलरी यानी तोपखाने का इस्तेमाल किया था। इससे पहले भारत के किसी भी लड़ाई में तोपों का इस्तेमाल नहीं हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, गुलामों का गुलाम किसे कहा जाता है? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो गुलामों का गुलाम कहा जाता है ऑप्शन नंबर डी इल्तुतमिश को। ठीक है, अब देखिए इल्तुतमिश जो है गुलाम वंश का संस्थापक भी था। ठीक है, इसने 1210 से 36 तक गुलाम वंश की इस बीच में इसने स्थापना की और शासन किया इसने। इल्तुतमिश को गजनी के शासक युल्टूज से मुक्ति प्राप्त पत्र प्राप्त हुआ था। ये मुक्ति पत्र में मतलब ये बेसिकली मुक्ति पत्र ये होता था कि वो मुक्ति पत्र जिसको मिल गया मतलब वो अब गुलाम नहीं रहा, गुलाम की बंदिशों से वो मुक्त हो गया, आज़ाद हो गया। इसने दिल्ली को राजनीतिक, प्रशासनिक और सांस्कृतिक केंद्र बनाया और सल्तनत को सुदृढ़ और स्थायी भी किया। ठीक है, अब देखिए दिल्ली सल्तनत का अगर पूछा जाए वास्तविक संस्थापक कौन है तो आप मारोगे इल्तुतमिश। ठीक है, इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, इलेवन है हमारा, जो शहर कृष्णदेव राय द्वारा स्थापित किया गया वो कौन सा है? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी उदयगिरी। तो उदयगिरी शहर कृष्णदेव राय द्वारा स्थापित किया गया था। तुलव वंश के थे कृष्णदेव राय, ये आप लोग ध्यान लें। और इनका जो शासनकाल था 1509 से पंद्रह सौ उनतीस तक इनका शासनकाल था। ठीक है, ये विजयनगर के महानतम तथा भारत के सर्वाधिक महान शासकों में से एक इनको माना जाता है। आप इनकी महानता का इसलिए भी आप सोच सकते हैं कि बाबर ने इनको भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बता रखा है अपने जीव जीवनी में, जो पुस्तक बाबर के ऊपर लिखी गई है। कृष्णदेव राय ने विद्रोही सामंतों का दमन करके उसके बाद गजपति के उदयगिरी 1513 में इन्होंने इसको जीता था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, क्या है भारतीय रिजर्व बैंक के ओपन मार्केट ऑपरेशन? तो भारतीय रिजर्व बैंक का ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है सिक्योरिटी में व्यापार करना। ठीक है, तो भारतीय रिजर्व बैंक इसको खुला व्यापार की क्रिया के तहत अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति को नियंत्रित करने के लिए राजकोषीय यंत्र के रूप में सरकार प्रतिभूति और ट्रेजरी बिल या क्रय विक्रय के लिए आरबीआई काम करती है। आरबीआई देश की अर्थव्यवस्था में पैसों की आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए ओपन मार्केट में ऑपरेशन करता है। ठीक है, आरबीआई का अर्थव्यवस्था में पैसों की आपूर्ति बढ़ाना चाहता है तो बाजार में सिक्योरिटी खरीदता है, और जब अर्थव्यवस्था में पैसों की आपूर्ति थोड़ा घटाने की जरूरत महसूस करता है तो बाजार में सरकारी सिक्योरिटी को ये बेचता है। और भी इसमें डिटेल्स है, पर इसमें हम और डिस्कस करेंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए फिलहाल इतना काफ़ी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मेडवेट किसने, किससे संबंधित है? तो मेडवेट संबंधित है ऑप्शन नंबर बी वैट से, ठीक है। मोडवैट इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है मॉडिफाइड वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है। तो मॉडिफाइड वैल्यू एडेड टैक्स यानी मोडवैट के अनुसार आगतों और मध्यवर्ती वस्तुओं पर कर समाप्त करके उसे निर्गमित अंतिम वस्तुओं पर कर लगाया जाता है। इस प्रणाली से किसी भी वस्तु पर दोबारा या बार-बार उत्पाद शुल्क यानी उत्पाद कर टैक्स लगाने की संभावना समाप्त हो जाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी, ठीक है। तो वित्तीय घाटों की वित्तीय व्यवस्था के कारण अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी होती है, ये आप लोग ध्यान में हमेशा रखेंगे, क्योंकि इसके तहत बजटीय घाटे की पूर्ति हेतु वित्तीय व्यवस्था अतिरिक्त नोट निर्गमन के द्वारा होती है, जिससे मुद्रीकरण होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम कब शुरू हुआ? करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, 21 अगस्त 2008, ठीक है। तो देश में भूमि अभिलेख प्रबंधन प्रणाली के आधुनिकीकरण के लिए भूमि संसाधन विभाग ने 21 अगस्त 2008 से राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकीकरण कार्यक्रम की शुरुआत की थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 16, बढ़िया से क्वेश्चन है, संविधान का आधारभूत ढांचा क्या है? और हमारा करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, संविधान के कुछ लक्षण ऐसे अनिवार्य हैं कि उनका निराकरण नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो भारतीय संविधान की आधारभूत संरचना के सिद्धांत का तात्पर्य यह है, मतलब यह है कि संविधान के कुछ ऐसे लक्षण हैं जिस ऐसे, ऐसे लक्षण हैं जो अनिवार्य हैं, जिन्हें समाप्त नहीं किया जा सकता। सर्वोच्च न्यायालय ने सबसे पहले केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 में ये कहा है, फैसले में ये साफ-साफ कहा है कि संविधान में कुछ आधारभूत लक्षण है जिसका किसी भी स्थिति में संशोधन नहीं किया जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 17, संसद में लेखा के लिए वोट क्यों आवश्यक होता है? संसद में लेखा के लिए वोट क्यों आवश्यक होता है, यह हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, जब समान बजट के समय सीमा के अंदर पारित होन, होने की आशा नहीं होती, ठीक है। तो संसद में लेखे के लिए वोट की आवश्यकता इसलिए होती है जब समान बजट के समय सीमा के अंदर पारित होने की आशा नहीं होती किसी भी आ, बिल को, ठीक है, तब उस समय इसकी जरूरत पड़ती है। किसी सरकार के एक वर्ष की अनुमानित आय व्यय लेखा जोखा बजट कहलाता है, ये आप समझ लें। सरकार का बजट अब केवल आय व्यय का ही विवरण मात्र ही नहीं होता, लेकिन यह सरकार के कार्य जो क्रियाक्रम वो लोग जो करते हैं, जो काम करते हैं, नीतियाँ जो उनका होता है, वितरण होता है, इन सब का जो लेखा जोखा होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, हरियाणा के शिक्षा मंत्री कौन हैं? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है करेक्ट आंसर है हमारा कंवर पाल गुर्जर। तो हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवर पाल गुर्जर हैं। हरियाणा ने हरियाणा में नई सरकार के गठन के बाद 14 नवंबर 2019 को राज्य मंत्रिमंडल का विस्तार किया गया। इसमें भाजपा कैबिनेट के मंत्री कंवर पाल गुर्जर को शिक्षा मंत्री बना दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, हमारा है क्वेश्चन नंबर 19, हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री कौन हैं? करेक्ट आंसर है हमारा option number C, Anil Vij. तो हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री हैं अनिल विज और ये भी भाजपा के कैबिनेट मंत्री अनिल विज को गृह मंत्री, स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा और विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री भी बनाया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट और आखिरी क्वेश्चन आज का हमारा, लोकपाल का वेतन कितना होता है? बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है और हमारा करेक्ट आंसर है 2.80 लाख पर मंथ। ठीक है, तो लोकपाल का जो वेतन है वो, I am sorry यहाँ पे माफ़ करें, यहाँ पे थोड़ा सा गलती है, 2.50 यानी कि ढाई लाख के आसपास ये होता है इनका लोकपाल का वेतन। ठीक है, भारत के लोकपाल एवं उनके जो ये होता है, उनका जो वेतन होता है वो ढाई लाख प्रति माह होता है। ठीक है, तो भारत के लोकपाल और उनके सदस्यों का वेतन कंसोलिडेटेड फंड ऑल इंडिया के माध्यम से इनको दिया जाता है। चूँकि लोकपाल, लोकपाल या उसके सदस्य भारत के मुख्य न्यायाधीश या सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश ही होते हैं, इसलिए उनकी पेंशन निर्धारित होती है। तो जब वे लोकपाल रूप में नियुक्त किए जाते हैं तो उनके वेतन से उनकी पेंशन की राशि काट ली जाती है। ठीक है, और बाकी बचे वेतन को उनके, उनको प्रदान किया जाता है। चलिए, तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी बच्चे इससे लाभान्वित हो सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, अगली बार मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक।